हेलो एवरिवेन, एडिवेस फाउंडेशन का ये एजुकेशनल चैनल और हम आपके लिए हिंदी के जो टॉपिक ला रहे हैं, एंटरंस एक्जाम को ध्यान में रखते हुए भी हमने कुछ टॉपिक डिटेल में बनाये हैं टॉपिक और उनको ध्यान से देखें, हमने इसका पार्ट हिंदी कहावतें आपको कराया हुआ था कहावतों का, और आज हम आपको इसके बहुत सारे जैसे आपको इजी रहे कि आप अराम से उसको बिना कोई बुक खोले और ये सब अच्छे से कर सकें, मैक्सिमम आपको देने की कोशिश की आप कम से कम टाइम में अच्छे से जादा से लिक्टरेचर को पढ़ सके, कहावत आम बोलचाल में इस्तमाल होने वाले उस वाक्यांश को कहते हैं जिसका संबंद किसी ना किसी पुराणिक कहानी से जुड़ा होता है, ठीक है, अब ये चीज है कि हम लोग की पुरानी कहावते चले आ रहे हैं तो हम उसको डायरेक्ट जैसे किसी को बुरा भी ना लगे और ये एहसास हो जाए कि हां कहा उसे ही गया है, ठीक है, इस तरीके से शब्दों का ताना बाना इन कहावतों में जुड़ा होता है, अब मैं आपको पिछले जो इसका पार्ट बन था, इसमें आपको 20 क्यास पस कहावतें इसलिए हमने ये बनाई है, इसको पॉस करके आप ध्यान से पढ़ें और देखें कि कितना आपको मैक्सिमम एडिवेस फाउंडेशन के एजुकेशनल चैनल के माध्यम से आपको बहुत सारा कम टाइम के अंदर कवर करने का मोका मिल रहा है, ठीक है, SSC, CTET और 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 भी ज लिंक पर क्लिक करें तो आपको हमारी वेबसाइट भी और आपको यूट्यूब चैनल की जो लिंक है वो भी और जब वो आप क्लिक करेंगे तो खुल जाएगा उसमें प्ले लिस्ट पर आप सारे टॉपिक सबजेक्ट वाइस बिल्कुल सीरियल वाइस आपको विज सीरिस किलियर हो अच्छे से आप जिस उद्देशे से इसको पढ़ रहे हैं वो फली भूत हो हमारी यही कामना है जो विध्यारती पहली बार देख रहे हैं वो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि उनको न्यू अपडेट्स हमारे मिलते रहें न्यू नोटिफिकेशन और एक सबसे बड़ी बात की सब्सक्राइब इसलिए भी करना है क्योंकि हमारा यह सीखोर सिखाओ एक अभियान है कोशिश है उन बच्चों तक भी पहुंचने के लिए जिनके पास यह पता ही नहीं होता कि हमें क्या-क्या टॉपिक कवर करने हैं तो खाली एक टेस्ट की तयारी के हिसाब से आप अगर कर लेते हैं हमारी कोशिश है उस टॉपिक को जो वो उसमें आ रहा है उसके अंदर मैक्सिमम आपको हम उसमें आपको दे सकें कि आप ज्यादतर उसको अच्छे से कर सकें आपको अच्छे से किलियर हो गया होगा आज के लिए हम यही पर व्राम लगाते हैं इस टॉपिक को और नेक्स टॉपिक भी आपके लिए बहुत सारा जैसे आप स्टडी कर सकें कम टाइम में फिर लिक करा